हेलो दोस्तों, आज हम गड़सारी में खड़े हैं। देखिए आप बैजरो का ये रास्ता है और काफ़ी समय के बाद हमें मौका मिला था यहाँ आने का। सोचा एक छोटा सा ब्लॉग बना दूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ धर्मेंद्र नौटियाल और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel bid space India. तो देखिए गर्मियों का मौसम है, इस समय नदी में पानी का स्तर बहुत कम है, क्योंकि आज का इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ गोणिछिड़ा। ये गोणि छिड़ा आपने बहुत बार नाम सुना होगा और देखा भी होगा। ये waterfall का जो सबसे ऊपरी वाला हिस्सा है, यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहीं से जो है पानी एकत्रित होकर बिल्कुल एक झरने के रूप में गिरता है। तो ये ठीक उसका ऊपरी वाला हिस्सा है। ये देखिए, मैं भी आपको जूम करके इसको भी दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर एक और भी चीज़ दिखाना चाहूँगा, क्योंकि ये बहुत एक्सीडेंटल एरिया है, क्योंकि अगर देखा जाए तो यहाँ पर ख़तरे से कम नहीं है। ये सड़क देखिए आप, इस सड़क के किनारे पर ना कोई सपोर्टर है ना कुछ है, और ठीक इस सड़क के सामने ये जो पहाड़ कटा हुआ है, ये देखिए इतना डेंजरस पहाड़ खतरे से कम नहीं है। सड़क के ठीक ऊपर ये पर्वत जैसा पहाड़, ये देखिए आप, इसकी हाइट देखिए कितना ऊंचा है। और ठीक इसी पहाड़ के नीचे, जस्ट नीचे जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ गोणिछिड़ा, वो भी इसी के ठीक नीचे है। तो ये इलाका जो है थोड़ा सा खतरे वाला हो जाता है। तो ये देखिए कितना भयंकर मंजर है, देखने में भी यहाँ से डर लगता है बिल्कुल। ये देखिए बिल्कुल पर्वत जैसा पहाड़। अब मैं दिखाता हूँ आपको जहाँ से झरना स्टार्ट होती है। ये देखिए, ये इतना बड़ा पत्थर है और पत्थरों के बीच से जो हाइट है वो हाइट से पानी गिरता है और यहाँ से बनती है झरना। तो इसी झरने के टॉप हिस्से में आपको दिखा रहा हूँ इस समय, ये टॉप का हिस्सा है यहाँ पर, और यहीं से पानी जो है बिल्कुल नाले के रूप में एक ही बन के यहीं से गुजरता है।
और इस जगह का वो भी देखिए।
यहाँ से मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से नीचे हम भी नहीं जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ से बहुत डर लग रहा है देखने में और बहुत ही खतरनाक जगह है ये। तो ये देखिए नीचे से मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसी का नाम है गोणिछिड़ा। और आप देख रहे होंगे कि नीचे कितनी गहराई है इसकी, क्योंकि जब इस नदी में बाढ़ आती है तो और भी इसका रूप विकराल हो जाता है, क्योंकि इस खाई का गहराई का कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता है, क्योंकि इसके पास में जाने से वैसे भी डर लगता है। और आप नज़दीक से इसको देखेंगे तो इस पानी से जो है धुआं निकलता हुआ दिखता है और इसकी गहराई का कोई भी माप नहीं है। यही है गोणिछिड़ा के नाम से यहाँ की एक प्रसिद्ध झरना, जो मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ और आप लोगों ने भी खुद देखा है। जिन लोगों ने नहीं देखा है उन लोगों को मैं बता रहा हूँ, और जिन लोगों ने देखा है वो लोग तो सभी जानते ही हैं इसके बारे में, क्योंकि इसकी गहराई का कोई परिमाण नहीं है। अभी भी आप देख रहे हैं कि ये कितनी गहरी खाई है और जब नदी आती है तो इसका मंजर रूह कँपा देने वाला हो जाता है। तो यही था आज के इस वीडियो में। नमस्कार, फिर मिलेंगे कभी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। धन्यवाद।